नमस्कार दोस्तों, ये है Yamaha Fascino 125 disc variant. Yamaha ने fascino को hybrid वेरिएंट में न्यूली लॉन्च किया है, मोबाइल Bluetooth कनेक्टिविटी और कई स्मार्ट फीचर्स के साथ। yamaha fascino में ड्रम और डिस्क दो वेरिएंट आते हैं और 16 कलर का ऑप्शन मिलता है। और आप देख रहे हैं इसका कूल ब्लू मेटलिक कलर। इसमें क्या क्या बदलाव हुए हैं, नए फीचर्स क्या हैं, माइलेज क्या है, नई ऑन रोड कीमत कितनी है, सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं इसके फ्रंट से। तो यहाँ पर आपको ग्लॉसी फिनिश में वाइजर मिल जाता है, जिसके ऊपर Blue core hybrid का स्टिकर दिया गया है। और यहाँ से आप इसकी हेडलैम्प को देख सकते हो। यहाँ पर आपको क्रोम का एलिमेंट भी मिल जाता है और इसकी जो हेडलाइट है वो पूरी की पूरी चेंज कर दी है। यहाँ पर आपको एलईडी डीआरएल्स मिल जाती है और इसकी जो हेडलाइट है वो फुली एलईडी की दे दी गई है, जैसा कि यहाँ से आप देख सकते हो, और काफ़ी अट्रैक्टिव भी लग रही है। और इसके एप्रन के ऊपर आपको ब्लैक मैट फिनिश मिल जाती है, जिसके नीचे की साइड में yamaha का लोगो दिया गया है। और इसके राइट हैंड साइड में आपको जो है इंडिकेटर मिल जाते हैं बल्ब वाले नॉर्मल टाइप के, और यहाँ भी आपको क्रोम की फिनिश देखने को मिल जाती है। और जैसा कि यहाँ से आप देख सकते हो इसका जो लुक है वो काफ़ी अट्रैक्टिव लग रहा है। और इसके दूसरी साइड में भी आपको क्रोम का एलिमेंट और इंडिकेटर मिल जाते हैं बल्ब वाले। और यहाँ से आप इसके फ्रंट वाले मडगार्ड को देख सकते हो, जो कि ग्लॉसी फिनिश में दिया गया है। यहाँ पर आपको यूबीएस का लोगो मिल जाता है, इसमें यूनिफाइड ब्रेकिंग सिस्टम दिया गया है। इसमें 190 mm की डायमीटर की डिस्क ब्रेक का ऑप्शन मिल जाता है। और यहाँ पर आपको जो है नब्बे नब्बे बारह का टायर साइज मिल जाता है। इसमें यूरो ग्रिप के ट्यूबलेस टायर दिए गए हैं और ब्लैक कलर के एलॉय व्हील्स दिए गए हैं और इसमें टेलीस्कोपिक सस्पेंशन देखने को मिल जाते हैं। इसके सबसे बड़े बदलाव की बात करें तो इसका जो मीटर कंसोल है वो पूरा का पूरा चेंज कर दिया है। अब इसमें फुली डिजिटल टाइप का मीटर कंसोल देखने को मिल जाता है, जिसके ऊपर yamaha की ब्रांडिंग और यहाँ पर auto mode, main headlight indication light, turn signal indication light और इसके मीटर में यहाँ पर आपको जो है फ्यूल की रीडिंग, आरपीएम की reading, kilometre per hour speed की रीडिंग और किलोमीटर की रीडिंग देखने को मिल जाती है। और इसके दूसरी साइड में engine malfunction light, eco mode और असिस्ट मोड की इंडिकेशन लाइट देखने को मिल जाती है। और यहाँ पर आपको ट्रिप का मीटर के लिए बटन मिल जाती है। इसमें मोबाइल Bluetooth कनेक्टिविटी का भी ऑप्शन दिया गया है। Yamaha motorcycle connect X app को डाउनलोड करके और इसके Bluetooth को कनेक्ट करके इसके सारे नए फीचर्स का फायदा उठा सकते हैं। और यहाँ पर आपको जो है लो बीम, हाई बीम और इंडिकेटर और हॉर्न का स्विच मिल जाता है। और यहाँ पर आपको साइड मिरर मिल जाते हैं क्रोम फिनिश के साथ। और इसके दूसरी साइड में आपको ऑटो का मोड मिल जाता है। और यहाँ पर आपको जो है मेन हेडलाइट का स्विच और यहाँ पर आपको सेल्फ का स्विच देखने को मिल जाता है। अगर इसको साइड प्रोफाइल की तरफ से देखें तो इसकी बॉडी में कोई भी चेंजेस देखने को नहीं मिलेगा। और इसका जो कलर है वो कूल ब्लू मेटलिक दिया गया है। और इसकी जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो 145 mm की मिल जाती है। और यहाँ पर एडजस्टेबल फुटरेस्ट मिल जाता है। और यहाँ से आप इसके इंजन की साइड को देख सकते हो जो कि ब्लैक मैट फिनिश में है। और यहाँ पर इसका जो है एग्जॉस्ट आप देख सकते हो। इसके ऊपर आपको जो है एक फाइबर की प्लेट मिलती है, मेटल की प्लेट नहीं दी गई है और जो कि मैट ब्लैक फिनिश के साथ दी गई है। और जो कि इसका जो लुक है वो भी काफ़ी अट्रैक्टिव लग रहा है। और यहाँ पर आपको जो है ग्लॉसी फिनिश मिल जाती है। यहाँ पर आपको सिल्वर और वाइट कलर के स्टिकरिंग मिल जाती है और fascino का थ्री में लोगो मिल जाता है। और इसकी सीट की क्वालिटी की बात करें तो मीडियम क्वालिटी की सीट मिल जाती है। और यहाँ पर आपको जो है ग्रैब हैंडल मिल जाता है सिल्वर फिनिश के साथ और उसके पीछे की साइड में ब्लैक मैट फिनिश मिल जाती है, जिसके ऊपर yamaha की ब्रांडिंग दी गई है, लोगो दिया गया है। और यहाँ पर इसकी जो टेल लैंप है वो काफ़ी नुकीली दी गई है और जो कि एलईडी टेल लैंप देखने को मिल जाती है। और यहाँ पर आपको इंडिकेटर भी बल्ब वाले मिल जाते हैं और इसके नीचे की साइड में और रिफ्लेक्टर मिल जाता है जो कि काफ़ी अट्रैक्टिव लुक दे रहा है। और आप इसको पीछे की साइड से देखें, दूसरी साइड से तो यहाँ से आप इसकी टेल लैंप को देख सकते हो जो कि काफ़ी अट्रैक्टिव देखने को मिल जाती है और इसका जो पीछे वाला जो लुक है वो काफ़ी अट्रैक्टिव लगता है। और यहाँ भी आपको fascino का थ्री में लोगो, यहाँ भी आपको ग्राफिक्स की पट्टी देखने को मिल जाती है। और इसकी सीट की नीचे की साइड में भी आपको क्रोम का एलिमेंट देखने को मिल जाता है और यहाँ भी आपको रिफ्लेक्टर मिल जाते हैं दोनों साइड में। इसके रियर की साइड में 110 90 10 का टायर साइज मिल जाता है, यूरो ग्रिप के ट्यूबलेस टायर मिल जाते हैं और यहाँ पर ड्रम ब्रेक का ऑप्शन दिया गया है इसके रियर की साइड में। और इसमें ब्लैक कलर के एलॉय व्हील्स मिल जाते हैं और यूनिट स्विंग सस्पेंशन मिल जाते हैं इसके पीछे की साइड में। और यहाँ पर किक स्टार्ट का ऑप्शन भी मिल जाता है और इसका जो इंजन का जो कलर है वो ब्लैक मैट फिनिश में दिया गया है। इसके इंजन और पावर की बात करें तो इसमें 125 सीसी का air cooled four stroke S O S C two valve B S six fuel injected engine दिया है। इसकी मैक्सिमम पावर है 8.02 पीएस की 6500 आरपीएम पर। इसका मैक्सिमम टॉर्क है 10.3 एनएम का 5000 आरपीएम पर। इसके एडिशनल फीचर्स की बात करें तो इसमें दिए गए हैं smart motor generator system, side stand engine cut off switch, hybrid power assist, quiet engine start system and automatic start and stop system, mobile Bluetooth connectivity with Yamaha motorcycle connect X app. और यहाँ पर साइड स्टैंड और मैन स्टैंड दिए गए हैं। इसके साइड स्टैंड के ऊपर इंजन कट ऑफ का सेंसर दिया गया है और यहाँ पर लेग स्पेस एरिया को देख सकते हैं जो कि काफ़ी बड़ा मिल जाता है। और इसके नीचे की साइड में एक मैट मिल जाती है जो कि रबड़ की दी गई है, जो कि काफ़ी अच्छी क्वालिटी की है, जिसके ऊपर fascino की ब्रांडिंग मिल जाती है। और यहाँ पर आपको एक हुक भी मिल जाता है सामान लटकाने के लिए। और यहाँ पर आपको मोबाइल चार्जिंग पोर्ट की कोई भी सुविधा नहीं मिलती है। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं इसके बूट स्पेस की। तो हम इसके बूट स्पेस को ओपन कर लेते हैं। तो यहाँ से इसका जो बूट स्पेस है वो ओपन हो चुका है। उसके सीट की नीचे की साइड में टूल बॉक्स की किट मिल जाती है, जैसा कि यहाँ से आप देख सकते हैं। इसकी जो सीट है वो काफ़ी चौड़ी दी गई है और यहाँ पर आपको 21 लीटर का बूट स्पेस मिल जाता है जो कि काफ़ी बड़ा है। और इसके बूट स्पेस में भी आपको मोबाइल चार्जिंग पोर्ट और एलईडी लाइट का कोई भी ऑप्शन देखने को नहीं मिलता है। और यहाँ पर आपको फ्यूल फिलिंग का ऑप्शन मिल जाता है जो कि 5.2 लीटर की कैपेसिटी इसमें देखने को मिल जाती है। और यहाँ पर आपको चैसिस का नंबर दिया गया है। तो दोस्तों अब मैं आपको इसके एग्जॉस्ट का साउंड सुना देता हूँ। तो यहाँ से हम स्कूटर को स्टार्ट करते हैं सेल्फ दबाकर। तो जैसा कि दोस्तों स्कूटर स्टार्ट हो चुका है, तो अब हम इसके एग्जॉस्ट की तरफ चलते हैं। तो यहाँ से आप इसके एग्जॉस्ट का जो साउंड है वो नोट कर सकते हो। आपको इसके एग्जॉस्ट का साउंड कैसा लग रहा है प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं। इसका जो इंजन है वो काफ़ी रिफाइंड इंजन है और काफ़ी साइलेंट इंजन इसमें दिया गया है। दोस्तों।
जैसा कि यहाँ से आप देख सकते हैं। अब दोस्तों मैं इसके माइलेज की बात करूं तो इस स्कूटर में आपको जो है 60 से 65 किलोमीटर पर लीटर का आसानी से माइलेज मिल जाएगा, क्योंकि ये एक लाइट वेट स्कूटर है। इसका जो कर्व वेट है वो 99 केजी का है। अब बात करें इसके प्राइस की तो Yamaha Fascino 125 hybrid disc variant की ऑन रोड कीमत है चौरानवे हज़ार चार सौ छियासी रुपये, ninety four thousand four hundred eighty six rupees. ये ऑन रोड प्राइस मैंने आपको बताया है TANUSHKA AUTO YAMAHA Madhyamgram Kolkata showroom का। शोरूम की सारी जानकारी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। अदर स्टेट वाले बिल्कुल भी टेंशन ना लें, आप मेरे को अपनी सिटी का नाम कमेंट कर देना, मैं आपको आपकी सिटी का ऑन रोड प्राइस रिप्लाई करके बता दूंगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। अगर आप चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबा दें। Thank you दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में।